ये बर्ड देख रहे हो, ये है सबकी फेवरेट। मतलब भाई twitter है सबका फेवरेट प्लेटफॉर्म, फिर चाहे ट्रोलर्स हो या फिर हमारे सेलेब्स। लेकिन कंगना, उहु उहु, उनका तो twitter से लव हेट रिलेशनशिप है और ये हम सबको पता ही है, और इसलिए तो आजकल वो twitter पर भी नहीं है। तो बॉलीवुड की धाकड़ गर्ल kangana ranaut अपने Statements की वजह से ऑलमोस्ट हर दिन ही लाइमलाइट में बनी रहती हैं और अब बहुत टाइम से ना फैंस उन्हें और उनके Tweets को twitter पर काफी मिस कर रहे हैं। लेकिन क्या वो twitter पर वापसी करने का सोच भी रही है या फिर नहीं? वेल, अब इसी पर बात करते हुए कंगना ने कुछ बताया है, वो भी इन कंगना स्टाइल। तो अभी हाल ही में एलॉन मस्क ने twitter टेक ओवर कर लिया है और वो हर जगह चर्चा में बने हुए हैं। तो इसी बात पर बात करते हुए जब कंगना से पूछा गया कि क्या वो इस प्लेटफॉर्म पर वापसी करने का सोच रही हैं या फिर नहीं, उन्होंने कहा कि twitter पर मैं एक साल के लिए थी और twitter मुझे एक साल भी झेल नहीं पाया। सोचो लोग दस दस साल से twitter पर है। कंगना ने आगे ये भी कहा कि वही इंस्टाग्राम पर मुझे पिछले मई में ही एक साल हो गया है और मुझे तीन बार ऑलरेडी वार्निंग भी मिल चुकी है। जब मैं इंस्टाग्राम पर पोस्ट नहीं कर रही और मेरी टीम कर रही है तब से सब कुछ ठीक है, तो किसी को प्रॉब्लम भी नहीं है। कहने का मतलब ये है कि अगर मुझे आना होगा twitter पर वापस तो आप लोगों की लाइफ बहुत ही ज्यादा सेंसेशनल हो जाएगी। वहीं मेरी लाइफ में बहुत दिक्कतें हो जाती है क्योंकि मुझ पर केस हो जाते हैं, इसलिए मैं खुश हूँ कि मैं अभी twitter पर नहीं हूँ। वाह, मतलब कंगना ने किस तरह से इस पर बात की है। वैसे जितनी बोल्ड एंड ब्रेव कंगना है उससे लगता तो नहीं कि उनको किसी भी बात से डर लगता है। अब वो खुद को तो बदल नहीं सकती, मेरा मतलब है कि वो अपने ओपिनियंस तो सामने रखना छोड़ नहीं सकती, तो शायद सोचा होगा कि जितने दिन तक twitter से दूरी बनी रहे उतना ही ठीक है। वैसे इसके आगे भी कंगना ने twitter और इंस्टाग्राम को कंपेयर करते हुए अपनी बात रखी है, जहां उन्होंने कहा है कि अगर मेरा twitter अकाउंट रिस्टोर होता है तो बिल्कुल आप लोगों को मसाला ही मसाला मिलेगा। twitter पर आप अपने ओपिनियंस रख सकते हैं, वही इंस्टाग्राम फोटोज के बारे में है। इंस्टाग्राम पर आप कम्युनिकेट नहीं कर सकते, किसी बात की पूरे दिन चर्चा नहीं हो सकती, जबकि twitter पर ऐसा हो सकता है। इनफैक्ट वहां कभी कभार तो बातें गंभीर भी हो जाती हैं। तो अब आपको ये भी बता देती हूँ कि कुछ टाइम पहले ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पॉलिसी को ब्रीच करने की वजह से kangana ranaut का twitter अकाउंट सस्पेंड कर दिया गया था, जिसके बाद से फिलहाल वो twitter पर नहीं है। लेकिन हैरानी वाली बात पता है यहाँ पर क्या है कि कंगना आज भी जब twitter पर नहीं है तब भी हर दिन किसी ना किसी बात पर twitter पर ट्रेंड करती रहती हैं। वहीं बात करें इंस्टाग्राम की तो वहां भी कभी ना कभी अपनी स्टोरीज के थ्रू किसी ना किसी को टारगेट करती दिखती ही हैं। जहां अभी रिसेंटली ही कंगना ने एक स्टोरी शेयर की थी अपने इंस्टाग्राम पर, जहां उन्होंने लिखा था कि साल खत्म होने को आ रहा है और अगर मैंने किसी को हर्ट किया है तो आप जान ले कि आप इसी के लायक है। और बहुत ही डायरेक्टली उन्होंने ये स्टोरी अपने बॉलीवुड फ्रेंड्स को डेडिकेट की थी। खैर, कंगना और उनकी कंट्रोवर्सीज, ये तो शायद आगे भी चलती ही रहेंगी, ना जाने कब तक चलती रहेंगी। लेकिन अब देखना ये है कि क्या ये पंगा गर्ल kangana ranaut आखिर कब तक आती है twitter पर, या आती भी है या नहीं, और अगर आती है तो सबसे पहले वो twitter पर आते ही किसको टारगेट करती है। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि क्या आप भी कर रहे हो कहीं ना कहीं kangana ranaut के बेबाक ट्वीट्स को मिस twitter पर या फिर नहीं। बाकी मैं तो नाक्षी बहुत ही जल्द आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप इसी तरह से देखते रहिए E N T live.